देश में धर्म को लेकर कट्टरता फैलाई जा रही है। दोनों ही तरफ से तरह तरह की बातें की जाती हैं, लेकिन देश की आम जनता लगता है कुछ और ही चाहती है। डीसी बुक्स के द्वारा Ramayan Quiz का आयोजन किया गया था। इस Ramayan Quiz में बासित और जाविर नाम के दो मुस्लिम छात्रों ने हिस्सा लिया और इसके पांच विजेताओं में शामिल भी हुए। मुस्लिम छात्रों का Ramayan Quiz जीतना एक बहुत बड़ी बात है, जहां हिंदुओं के बच्चों को ये तक नहीं पता होता कि प्रभु राम के आदर्श क्या हैं, वहीं दूसरी तरफ मुस्लिम छात्र Ramayan Quiz जीत रहे हैं। ये क्विज जीतने के बाद इन मुस्लिम छात्रों ने जो कुछ भी प्रभु राम के बारे में कहा उसे हर हिंदू को सीख लेना चाहिए। मुस्लिम छात्र बासित धड़ल्ले से रामायण के श्लोक सुनाते हैं और इसका अर्थ भी बताते हैं। उन्हीं के मित्र जाबिर की बात करें तो वो भी रामायण में अच्छी रुचि रखते हैं। वो कहते हैं कि हर व्यक्ति को रामायण और महाभारत पढ़ना चाहिए, क्योंकि ये देश की संस्कृति है, परंपरा है और इतिहास का अंग भी है। ये सब सुनकर उन हिंदुओं को शर्म आना चाहिए जो प्रभु राम और भगवान श्री कृष्ण के अस्तित्व पर ही प्रश्न चिन्ह लगाते हैं और रामायण और महाभारत को किस्से कहानी समझते हैं। हिंदू खुद अपने धार्मिक ग्रंथों की इज्जत नहीं करता और यहाँ दूसरे धर्म के छात्र इसके महत्व को समझते हैं। आगे जाबिर ने कहा कि भगवान राम सत्य, सहनशीलता और शांति का प्रतीक हैं और हर मानव में ये गुण होने चाहिए। आपको बता दें कि दोनों ही विजेता छात्र वाफी कोर्स के छात्र हैं। वाफी कोर्स उत्तरी केरल के वालेंचरी में के के एस एम इस्लामिक और आर्ट्स कॉलेज में पढ़ाया जाने वाला आठ साल का कोर्स है। इस कोर्स में सभी धर्मों के बारे में पढ़ाया जाता है। दोनों ही मुस्लिम छात्र बताते हैं कि उन्हें बचपन से ही धार्मिक महाकाव्य में रुचि थी और वाफी कोर्स में नामांकन के बाद इसका गहराई से अध्ययन किया। दोनों ही मुस्लिम छात्रों और अन्य छात्रों के जीतने के बाद उन्हें हर समाज से बधाइयां और शुभकामनाएं मिल रही हैं। इसी तरह की और खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। जय हिंद।